Captain America winter soldier को मैंने फ्रेम बाय फ्रेम देख लिया है और इसमें मेरे को ऐसी काफी सारी हिडन डिटेल और ईस्टर एग्स मिले हैं जिनको हो सकता है कि आपने देखते वक्त मिस कर दिया होगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, मूवी की स्टार्टिंग में कैप्टन नताशा से बोलता है कि वो बहुत ईमानदार है और ये चीज मूवी में कई जगह प्रूफ होती है। जैसे कि फ्यूरी के मरने के बाद जब उससे पूछा जाता है कि फ्यूरी ने मरने से पहले तुमसे क्या कहा था, तो वो झूठ नहीं कहते और सच सच बताते हैं कि फ्यूरी ने मरने से पहले उनसे कहा था कि किसी पर भी भरोसा मत करना। प्लस जब कैप्टन सारे शील्ड एजेंट्स को हाइड्रा की सच्चाई बता रहे होते हैं तब भी वो कहते हैं कि पियर्स ने फ्यूरी को गोली मरवाई, ना कि उसकी जान ली, क्योंकि कैप्टन जानते थे कि फ्यूरी अभी जिंदा है। नंबर 2, इस सीन में जितने भी ऑफिशियल्स होते हैं जब वो इस लिफ्ट में घुसने वाले होते हैं तो उससे पहले एक दो फ्रेम के लिए हमें उनके जूते दिखाए जाते हैं जो कि एक्चुअली में टैक्टिकल बूट्स होते हैं। अभी टैक्टिकल बूट्स क्रॉस बोन की टीम ने पहने होते तो समझ में भी आता है क्योंकि वो टास्क फोर्स से बिलोंग करते हैं, लेकिन ये ऑफिशियल जैसे दिखने वाले लोग जिन्हें फॉर्मल शूज पहनना चाहिए था उन्होंने टैक्टिकल शूज पहने हुए थे, जिसे कैप्टन ने भी नोटिस कर लिया था और उसके बाद कैप्टन ये समझ गया था कि ये लोग उसको पकड़ने आए हैं। नंबर 3, इस कार चेजिंग सीन के बाद जब फ्यूरी की गाड़ी पलट जाती है और फ्यूरी उसमें फंस जाता है तब फ्यूरी एक गैजेट का यूज करता है जो कि देखने में बिल्कुल स्टार वॉर्स के लाइट सेबर जैसा लगता है। तो ये एक रेफरेंस था स्टार वॉर्स का, जिसकी प्रीक्वल ट्रिलॉजी में सैमुअल एल जैक्सन ने विंडू का कैरेक्टर प्ले किया था। नंबर 4, बाकी तीनों ही कैप्टन अमेरिका मूवी में एक बार किसी न किसी रिवर में गिरा है और हर बार बाकी जब भी किसी रिवर में गिरा है तो उसके कैरेक्टर में एक चेंज देखने को मिला है। जैसे कि Captain America the first Avenger movie में जब बाकी रिवर में गिरा तो सबको लगा कि वो मर गया, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो रिवर में गिर के सीधे एक असैसिन में ट्रांसफॉर्म होकर वापस आया। और जब कैप्टन अमेरिका विंटर सोल्जर के लास्ट में जब बाकी काउंटर रिवर में गिरा तो उसके कैरेक्टर में एक और चेंज हुआ जहां वो अपने ओल्ड फ्रेंड स्टीव रॉजर्स को रेस्क्यू करता है। और बाद में सिविल वॉर में जब बकी जर्मनी में एक रिवर में गिरता है तो उसके बाद उसे पता चलता है कि वो अभी भी ब्रेन वॉशिंग का शिकार हो सकता है, क्योंकि उससे पहले ही जीमो ने बकी के ऊपर उन वर्ड्स का इस्तेमाल किया था जिससे वो एक असैसिन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। नंबर 5, कैप्टन अमेरिका जब अपनी पुरानी यादें ताजा करने के लिए म्यूजियम में जाता है तब यहाँ पर हमें जॉस विडन का कैमियो देखने को मिलता है, जिसे अगर आप फ्रेम बाय फ्रेम देखोगे तभी नोटिस कर पाओगे। और जॉस विडन ने the Avenger और Avengers Age of Ultron movie को डायरेक्ट किया है और इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन को भी जॉस विडन ने ही डायरेक्ट किया है। नंबर 6, जब पियर्स कैप्टन को बेट्रॉक के इंटेरोगेशन वाला सीन दिखा रहा होता है तब यहाँ पर हम मूवी के राइटर क्रिस्टोफर मार्क और स्टीफन मैकफेली के कैमियो को देख सकते हैं। नंबर 7, जब इनसाइड हेलीकैरियर्स अपने टारगेट को लॉक करते हैं तब हम प्रेसिडेंट मैथ्यू एलिस को नोटिस कर सकते हैं। प्रेसिडेंट एलिस हमें दिखे थे आयरन मैन 3 में और इसके नेक्स्ट फ्रेम में हमें टोनी स्टार्क भी दिखता है अपने अवेंजर्स टावर में। और MCU में जो अवेंजर्स टावर की फर्स्ट लुक थी Avengers Age of Ultron movie से भी पहले। नंबर 8, मूवी के एंड में निक फ्यूरी की ग्रेव पर लिखा होता है the path of the richest man is equal to 2570। ये फेवरेट लाइन थी सैमुअल जैक्सन के कैरेक्टर जूस विल्फिंड की 1994 की फेमस फिल्म पल्प फिक्शन की। नंबर 9, विंटर सोल्जर का मास्क कैप्टन अमेरिका के मास्क के बिल्कुल अपोजिट है, जहां कैप्टन अमेरिका का मास्क उसके लोअर फेस को रिवील करता है, वहीं विंटर सोल्जर का मास्क उसके लोअर फेस को कवर करता है। प्लस जिस तरह से कैप्टन अपनी शील्ड से मोस्टली खुद का डिफेंस करता है, उसी तरह से विंटर सोल्जर अपने मेटल आर्म से ज्यादातर अपना डिफेंस करता है और अपने नॉर्मल आर्म से अटैक। नंबर 10, मूवी के सीन में निक फ्यूरी स्टीव रॉजर्स को अपने ग्रैंडफादर के बारे में बताता है कि वो एक एलिवेटर ऑपरेटर थे। इस एलिवेटर वाले सीन में इस डायलॉग के जरिए सैमुअल जैक्सन ने एक तरह सच्चाई बता दी थी।
क्योंकि इनके रियल लाइफ ग्रैंडफादर भी एक्चुअली में एक एलिवेटर ऑपरेटर का काम किया करते थे। नंबर 11, मूवी में जब पहली बार न्यू हेली कैरियर्स को फर्स्ट टाइम दिखाया जाता है तब उस time Nick Fury Tony Stark को मेंशन करते हुए कहता है कि उसके कहने पर यह न्यू हेली कैरियर्स के इंजन को रिपल्सर टेक्नोलॉजी की मदद से बनाया गया है, क्योंकि the Avengers movie में आयरन मैन को प्रीवियस हेली कैरियर्स के पॉपुलर इंजन बेस्ड को रिस्टार्ट करने में बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ गया था, जिसके बाद ही टोनी ने न्यू हेली कैरियर्स के इंजन को न्यू रिपल्सर सिस्टम की मदद से बनाने को कहा होगा। Number 12, Captain America the first Avenger movie के सीन में हावर्ड स्टार्क स्टीव रॉजर्स से बोलता है कि हाइड्रा तुम पर कोई पॉकेट नाइफ से तो हमला करेगा नहीं।
Although, Hydra's not going to attack you with a pocket knife.
और Captain America the Winter Soldier movie में विंटर सोल्जर कैप्टन अमेरिका पर एक पॉकेट नाइफ से ही हमला करता है। नंबर 30, मूवी के सीन में वाटरगेट कॉम्प्लेक्स देखने को मिलता है, क्योंकि वाटरगेट कॉम्प्लेक्स हैंडल हुआ था जिसके तहत गवर्नमेंट के ऊपर आरोप लगे थे कि वो लोगों की निजी चीजों पर स्पाई कर रहे हैं, और ऐसा ही कुछ शील्ड के अंदर रहकर हाइड्रा भी कर रहा था मूवी के अंदर। नंबर 40, इस सीन में फ्यूरी ब्लैक विडो को बताते हैं कि उन्होंने जो दवाई ली है उसे बैनर ने बनाया था तनाव कम करने के लिए। इससे ये पता चलता है कि बैनर अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट करता रहता था स्मार्ट हल्क बनने से भी पहले। नंबर 50, आपको विंटर सोल्जर की एंट्री वाला ये एपिक साउंड ट्रैक तो याद ही होगा। एक्चुअल में कंपोजर हेनरी जैकमैन ने इस साउंड ट्रैक को बनाने के लिए Captain America the first Avenger movie से बकी की चीख का यूज किया था। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में।